सो हे गाइस, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने कौन से भी Xiaomi या फिर पोको फोन्स में OrangeFox Recovery को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। 2023 में क्या कुछ प्रोसेस रहने वाला है अपन आज देखेंगे। तो वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप मत करो, नहीं तो आपको एरर्स फेस करने को मिलेंगे, आपका फोन बूट लूप में चला जाएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। रिकवरी को इंस्टॉल करने से पहले आपको यहाँ पे एक चीज मेक श्योर कर लेना है कि आपके डिवाइस का बूट लोडर यहाँ पे अनलॉक रहना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है कि अपने फोन का बूट लोडर आप कैसा अनलॉक कर सकते हैं तो उसके लिए अपने चैनल पे डेडिकेटेड वीडियो है, आप उसको पहले चेकआउट कर लो, फिर आप इस वीडियो पे आ जाओ। ऊपर आई बटन पे वीडियो मिल जाती। तो अपने फोन का यहाँ पे बूट लोडर अनलॉक्ड है और आपको यहाँ पे छोटी सी सेटिंग करनी पड़ेगी। आपको आना है अपने डिवाइस के सेटिंग्स पे, यहाँ पे आपको माई डिवाइस पे आ जाना है, डिटेल इन्फो एंड स्पेक्स पे अपन आ जाएंगे। तो यहाँ पे MIUI version है, इस पे आपको तीन चार बार टैप करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पॉपअप आपको देखने को मिलेगा, you are now a developer. इस तरीके से पॉपअप आ जाने के बाद आपको यहाँ पे बैक आना है। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे अपन चलेंगे, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शन आपको दिख जाएगा, इस पे टैप करो। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आने के बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पे यूएसबी डिबगिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इसको यहाँ पे आपको सिंपली इनेबल कर देना है। फोन में जितने भी सेटिंग्स करना था अपन कर लिए, तो फोन का काम अपना हो गया। हम चलते हैं यहाँ पे अपने पीसी स्क्रीन पे। आपको यहाँ पे ब्राउजर पे आ जाना है, यहाँ पे आपको OrangeFox Recovery सर्च कर लेना है। सर्च कर लेने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं first official OrangeFox Recovery की वेबसाइट आ जाती है, इसको आपको ओपन करना है। ओपन कर लेने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा और यहाँ पे लेफ्ट साइड पे देख सकते हैं सर्च डिवाइसेस का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे सिंपली अपने डिवाइस का नाम सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे मेरे पास पोको एक्स थ्री है, मैं पोको एक्स थ्री सर्च कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे डिवाइस का OrangeFox Recovery शो नहीं कर रहा है, यहाँ पे पोको एक्स थ्री प्रो का शो कर रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आपको आना है यहाँ पे Telegram पे और यहाँ पे सर्च बार में आपको अपने डिवाइस का नाम सर्च कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपडेट्स लिख देना है। देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट्स लिखा हुआ है, ये चैनल पे अपन आ जाएंगे और इस वाले चैनल के सर्च बार में आपको चलना है। यहाँ पे आपको OrangeFox Recovery सर्च कर लेना है। जैसा आप इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं OrangeFox Recovery के इतने सारे वर्जन आपको देखने को मिल जाते हैं। आप कौन से भी वर्जन पे टैप करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस वाले वर्जन को इंस्टॉल करने वाला हूँ। डाउनलोड वाले ऑप्शन पे मैं टैप कर देता हूँ। तो देख सकते हैं मैं एक वेबसाइट पे आ चुका हूँ और आप यहाँ पे देख सकते हैं अनऑफिशियल लिखा हुआ है। इसका मतलब अपनी रिकवरी जो है अनऑफिशियल है। तो अनऑफिशियल और ऑफिशियल से कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। मैं अपने डिवाइस में अनऑफिशियल रिकवरी एक साल से यूज कर रहा हूँ, कोई भी मेरे को प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिली। तो आप अनऑफिशियल रिकवरी भी अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपके डिवाइस की रिकवरी आपको नहीं मिल रही है तो मेरे को आप कमेंट सेक्शन में बोलो, मैं आपके डिवाइस की रिकवरी दे दूंगा। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पे सब्सक्राइब करना पड़ेगा। सिंपली मैं इस वाली रिकवरी को यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ और इसको अपन फ्लैश करेंगे अपने डिवाइस में। देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है, अपन इसको डाउनलोड होने देते हैं। और यहाँ पे आपको इस वाली फाइल को भी डाउनलोड कर लेना है, ADB setup, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली इस पे अपन डबल टैप कर देंगे। यहाँ पे आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से विंडो ओपन हो जाता। विंडो में आपको यहाँ पे वाई टाइप करना है, एंटर मारना है और वाई टाइप करके आपको एंटर मार देना है। तीन बार आपको यहाँ पे वाई टाइप करके एंटर मार देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक विंडो ओपन होता। यहाँ पे जितने भी एंड्रॉइड के ड्राइवर्स है आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। ड्राइवर्स इंस्टॉल करना बहुत ज्यादा जरूरी है, नहीं तो आपको एरर्स फेस करने को मिलेंगे। तो यहाँ पे अपने ड्राइवर्स इंस्टॉल हो चुके हैं और जो अपनी रिकवरी की फाइल है वो भी यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। सिंपली अपन यहाँ से इसको कट करेंगे और मैं इसको डेस्कटॉप पे पेस्ट कर देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट कर दिया है। इस पे मैं राइट क्लिक करके इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ।
और यहाँ पे फोल्डर भी क्रिएट हो जाता। इस वाले फोल्डर को अपन ओपन करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं रिकवरी फाइल है, यही मेन फाइल है। ये फाइल को आपको अपने डिवाइस में फ्लैश करना पड़ेगा। तो सिंपली अपन यहाँ से इसको करते हैं कट। अपन चलेंगे अपने सी ड्राइव पे। अब यहाँ पे देख सकते हैं एडीबी करके एक फोल्डर क्रिएट हो चुका है। अगर ये क्रिएट नहीं हुआ है तो आपको इसको खुद से क्रिएट करना है। सिंपली अब मैं इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैं इस रिकवरी को पेस्ट कर दूंगा। देख सकते हैं यहाँ पे रिकवरी पेस्ट हो चुकी है। अब आपको चलना है यहाँ पे आपके डिवाइस पे। यहाँ पे आपको अपने डिवाइस को फास्ट बूट मोड पे लेके जाना है। कैसा लेके जाना है मैं आपको बताता हूँ। पहले तो अपन अपने डिवाइस को यहाँ पे पावर ऑफ कर लेते हैं। यहाँ पे वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन को एक साथ अपन प्रेस करके रखेंगे तो आप देख सकते हैं अपन अपने डिवाइस के फास्ट बूट मोड पे आ चुके हैं। तो सिंपली अपन अपने डिवाइस को यहाँ से पीसी से कनेक्ट कर देंगे। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको यहाँ पे जो चार्जर के साथ केबल आता वही केबल आप यहाँ पे यूज करो। कोई भी थर्ड पार्टी केबल्स अगर आप यूज करें तो आपको एरर्स फेस करने को मिलेंगे। यहाँ पे अपना डिवाइस पीसी से कनेक्टेड है। अपन चलेंगे यहाँ पे पीसी स्क्रीन पे। यहाँ पे हम वही एडीबी फोल्डर पे है और यहाँ पे आपको सर्च बार देखने को मिलेगा। इस पे आपको टैप करना है और यहाँ पे आपको सीएमडी टाइप कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको कुछ कमांड्स पास करना पड़ेगा। क्या क्या कमांड्स है मैं आपको बताता हूँ और कमांड्स आपको यहाँ पे ध्यान से टाइप करना है। जो पहला अपना कमांड है यहाँ पे फास्ट बूट डिवाइसेस आपको सर्च कर लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सीरियल नंबर लिखा हुआ आता है। ये सीरियल नंबर शो करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये शो करता है कि आपका डिवाइस यहाँ पे पीसी से कनेक्टेड है या नहीं। अगर ये शो कर रहा है इसका मतलब ये आपके डिवाइस को सक्सेसफुली डिटेक्ट कर चुका है। अगर नहीं कर रहा है तो इसका मतलब आपके डिवाइस का बूट लोडर लॉक्ड है। आपको पहले फोन का बूट लोडर अनलॉक करना पड़ेगा, तभी यहाँ पे सीरियल नंबर शो करेगा। अपना यहाँ पे सीरियल नंबर शो कर रहा है तो अपन यहाँ पे नेक्स्ट कमांड पे चलेंगे। आपको यहाँ पे fast boot flash recovery type कर देना है और मेक श्योर करना है कि रिकवरी के बाद आपको स्पेस देना है। देख सकते हैं हमने स्पेस दे दी है और यहाँ से आपको जो ये रिकवरी फाइल है जो अपन डाउनलोड करे थे सिंपली आपको यहाँ से इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है और आपको यहाँ पे इंटर प्रेस कर देना है। तो यहाँ पे अपनी फाइल फ्लैश हो रही है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। यहाँ पे देख सकते हैं sending recovery, writing recovery, okay finish लिखा हुआ आ गया। इसका मतलब अपने डिवाइस में orange fox recovery install हो चुकी है। यहाँ पे आपको third and last command pass करना है। वो क्या कमांड है, फास्ट बूट बूट आपको टाइप करना है। बूट के बाद आपको स्पेस देके यहाँ पे जो अपन रिकवरी डाउनलोड करे थे सिंपली आपको यहाँ पे और एक बार इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। आपको यहाँ पे इंटर प्रेस करना है। जैसे ही आप इंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोडिंग बूट डॉट इमेज लिखा हुआ आएगा और यहाँ पे आपका डिवाइस ऑटोमेटिक बूट होगा। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपका डिवाइस ऑटोमेटिक बूट होगा और आपका डिवाइस orangefox recovery में बूट होगा। सिंपली आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे orangefox recovery अपने डिवाइस में सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। सिर्फ इतना सा मेथड करने से आपके डिवाइस में orangefox recovery install हो जाएगी। ये orangefox recovery install तो हो चुकी है लेकिन ये अभी परमानेंट नहीं हुई है। आप इसको रिबूट करेंगे तो आपके जो स्टॉक रिकवरी है वो यहाँ पे फिर से आ जाएगी। आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आप अपने orangefox recovery को परमानेंट कैसा कर सकते हैं। इसको परमानेंट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा वो मैं आपको बताता हूँ। आपको यहाँ पे सिंपली Magisk को एक बार फ्लैश कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पे फाइल है Magisk डॉट जिप, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये फाइल सारे डिवाइसेस के लिए सेम रहेगी। सिंपली अपन इस पर टैप करके इसको फ्लैश कर देंगे। देख सकते हैं यहाँ पे फ्लैशिंग स्टार्ट हो चुकी है। फ्लैश होने में यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, ज्यादा नहीं, थर्टी सेकंड तक मैक्सिमम टाइम लगता। यहाँ पे देख सकते हैं फ्लैश अपना सक्सेसफुल हो चुका है। रिबूट करने से पहले आपको यहाँ पे बैकअप्स पे आना है। यहाँ पे आपको अपने स्टोरेज को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको न्यू बैकअप पे टैप करना है और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पे आपको बूट का बैकअप ले लीजिए, सेफ रहेगा, ताकि आपको कोई भी बूट लूप्स देखने को नहीं मिले। अगर इनकेस कोई भी बूट लूप्स अगर आपको देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पे आके आप इस वाली बूट इमेज को रिस्टोर कर सकते हैं, बूट लूप फिक्स हो जाएगा। देख सकते हैं हमने बैकअप ले लिया है। सिंपली अपन यहाँ पे रिबूट सिस्टम पे टैप कर देंगे और मैं आपको रिबूट करके बताता हूँ कि OrangeFox recovery परमानेंट हुई है या नहीं। अपना डिवाइस यहाँ पे हो चुका है रिबूट। अपन सिंपली इसको रिकवरी में बूट करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे अपने डिवाइस में OrangeFox recovery परमानेंट हो चुकी है। तो ट्यूटोरियल्स अगर आपको हेल्पफुल लगे हैं, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप कर दो। सही कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो अपन अब वीडियो को एंड करते हैं। See you in the next video.